तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम Dhananjai है। इस Video में मैं आज बात करने वाला हूँ SHORT TERM INVESTMENT STRATEGY की। SHORT TERM INVESTMENT STRATEGY क्या होती है? कोई भी कम ड्यूरेशन का आपका अगर टारगेट हो, गोल हो, उसको पूरा करने के लिए आप जब पैसे को अपने ऐसी जगह इन्वेस्ट करते हैं जहाँ पे वो सेफ हो, जहाँ पे आपको एक ढंग से रिटर्न जनरेट करके दे सके, तो उसे हम SHORT TERM INVESTMENT STRATEGY बोलते हैं, सिंपल सी लैंग्वेज में। तो दो तीन Strategy डिस्कस करूंगा और ये आपको डिसाइड करने में हेल्प, या आपको डिसाइड जब भी आप करोगे उसमें ये पॉइंट्स हेल्प करेंगे to get the better idea, to have better output, और लिक्विडिटी कैसी होनी चाहिए, ये सारी इस छोटे से Video में डिस्कस करूंगा। तो आखिरी तक देखिएगा और अगर पसंद आए channel तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा अगर अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए सबसे पहले SHORT TERM GOAL को डिफाइन कर लेते हैं, ये है क्या। SHORT TERM GOALS हो सकता है फ़ोन लेना, आपको एप्पल का फ़ोन लेना है लेकिन आप ईएमआई में लेना चाहते, पूरा पैसा एक साथ है नहीं, तो आपने सोचा कि यार दिवाली में इस बार हम एप्पल का फ़ोन लेंगे, तो वो आपका एक SHORT TERM GOAL हो गया। आपको कार लेना है न्यू ईयर पे या दिवाली में या कभी भी, तो वो SHORT TERM GOAL हो गया। आपको फॉरेन घूमना है, वो एक SHORT TERM GOAL हो गया। तो कुछ भी ऐसा छोटा, छोटे ड्यूरेशन, अगले साल आपके बच्चे को हायर एजुकेशन के लिए फॉरेन जाना है या बड़े इंजीनियरिंग कॉलेज या मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है या कोई और कॉलेज में, तो वो आपका एक SHORT TERM GOAL हो गया। तो ऐसे गोल्स पहले आपको पता होते हैं, डिफाइन कर लेते हैं आप, और उस, उसको पूरा करने के लिए अगर आपके पास पहले से कोई फंड नहीं है या कोई इंश्योरेंस नहीं है जो उस टाइम पे पे आउट दे, तो आपको एक Strategy बनानी पड़ती है। अब यही Strategy इस Video में डिस्कस करने वाला हूँ। SHORT TERM GOAL पहले आपको डिसाइड करना होगा कि SHORT TERM GOAL क्या है, उसके बेसिस पे आपको उसके, अ, जो Strategy है वो डेवलप करनी होगी। अब Strategy में सबसे पहला पॉइंट आता है selection criteria for SHORT TERM INVESTMENT. Selection criteria क्या होगा? SHORT TERM INVESTMENT मुझे करना है तो मैं क्या-क्या देखूंगा किसी भी एसेट क्लास में। एसेट क्लास उसको कहते हैं जहां पे हम पैसे डालें, mutualfund में, gold में, एफडी में, या जमीन खरीद लें या कोई फ्लैट खरीद लें या कोई बना बनाया घर कोठी खरीद लें, तो वो एसेट क्लास कहलाता है। अब जिस एसेट क्लास में मुझे पैसे डालना है उसके लिए हमें क्या-क्या देखना होगा, उसकी सेफ्टी देखनी होगी कि हमारा पैसा सेफ है कि नहीं है। ज़्यादातर हम गवर्नमेंट बैंक में अपने पैसे को सेफ मानते हैं और होता भी है, क्योंकि पिछले कई सालों से ऊपर वाले की दया से कोई भी बैंक बैंकरप्ट नहीं हुआ, और ख़ासतौर पे गवर्नमेंट बैंक। हालांकि वहाँ पे भी गवर्नमेंट आपको केवल 5 लाख रुपए एक जमा पूंजी की ही इंश्योरेंस देता है, लेकिन फिर भी ऐसा माना जाता है कि वो सेफ है, और कुछ-कुछ बड़े बैंक तो सेफ्टी हो गई। mutualfund तो लिखा ही जाता है सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क, लेकिन फिर भी mutualfund को रिलेटिवली डायरेक्ट इंडेक्स फंड से सेफ माना जाता है, इंडेक्स से। यहाँ पे पिछले कई सालों को देख के हम प्रेडिक्ट करते हैं कि सेफ होगा, लेकिन वहाँ ये भी लिखा होता है कि past performances does not guarantee about the future return. तो लेकिन फिर भी ऐसा हम एज्यूम करते हैं क्योंकि इतना रिस्क लेना पड़ता है हम लोग को। उसके बाद आ जाता है उसकी लिक्विडिटी और एक्सेसिबिलिटी।
सेफ्टी के बाद लिक्विडिटी एंड एसेसिबिलिटी, कि यार जब आपको ज़रूरत पड़ रहा है तो आप पैसे निकाल पा रहे हो कि नहीं पा रहे हो। बैंक सबसे ज़्यादा लिक्विड माना जाता है। आज गए, विड्रॉल फॉर्म भरा या चेक काटा, पैसा विड्रॉ कर लिए, यूपीआई से पैसा निकाल लिया। एफडी भी एक ही दिन में ब्रेक हो जाता है विद सर्टन कंडीशंस। उसके बाद क्या लिक्विडिटी है? gold की लिक्विडिटी, आपने gold खरीद लिया, बेचने जाओ तो थोड़ा सा एम्बेरसमेंट लग रहा है आपको। डिजिटल gold है वो ज़रूर है लिक्विडिटी, लेकिन उसमें भी चौबीस घंटे लग जाते हैं आने में, कुछ कुछ ऐप से मैंने देखा था। पोस्ट ऑफिस की जो सेविंग स्कीम है वो लिक्विड है, अगर वो उसका टर्म वगैरह का कोई पंगा नहीं है तो। mutualfund तीन से दो, चौबीस घंटे से तीन से पाँच दिन के अंदर वो पैसा आपके पास आ जाता है, वर्किंग डेज, तो वो उतना लिक्विड नहीं होगा। बाकी you know आप कह सकते हैं इंडेक्स, कोई भी चीज़ आपने Share मार्केट में पैसा लगाया है तो वो तुरंत मिल जाता है, लेकिन अक्सर आपने देखा होगा जब आपको ज़रूरत होता है उस टाइम मार्केट गिरा होता है, तो उसे मैं लिक्विड नहीं मानता फिलहाल, क्योंकि ज़रूरत पे अगर हम निकाल रहे हैं तो कई बार लॉस हो जाता है, तो मैं लिक्विड नहीं मानता। लेकिन हाँ, अगर बाकी एसेट क्लास को देखो तो वो लिक्विड बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट मैं कई बार ऐसे ऐसे रियल इस्टेट Investment में फंस गया हूँ जहाँ पे ज़रूरत पड़ने पे मुझे पैसा मिला ही नहीं। कई बार क्या होता है कि आपने एक तरह से कोई पैसा ऐसी जगह ज़मीन ले ली, फ्लैट ले लिया, घर ले लिया, कोठी ले लिया, और आप जब उसे बेचने जाओ तो या तो मार्केट आपको पता चलता है तो डाउन है, बायर्स ही नहीं है, बायर्स मिलेंगे तो अपने हिसाब से रेट देंगे, तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो लिक्विडिटी का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। और तीसरा इंपॉर्टेंट जो पॉइंट होगा वो रिटर्न। अब रिटर्न आपको, आपने सेफ भी ले लिया, आपने लिक्विड भी ले लिया, बट रिटर्न ही नहीं है। तो तीन चीज़ों देखा जाता है, सेफ्टी, लिक्विडिटी एंड रिटर्न। तो रिटर्न आपको पता चला कि दो परसेंट मिल रहा, तीन परसेंट मिल रहा है, इन्फ्लेशन को ही बीट नहीं कर पा रहे हैं, तो एटलीस्ट आपका जो भी Investment होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए कि रिटर्न आप इन्फ्लेशन को बीट कर पाए, एटलीस्ट आपका पैसा कम तो ना हो, ज़्यादा ना हो तो कम से कम कम तो ना हो। लेकिन हम Investment की बात जब करते हैं तो हम कम होने और बराबर होने की बात नहीं करते, हम ज़्यादा होने की बात करते हैं। बहुत सारे फंड्स हैं, बहुत सारे फंड्स हैं, ओवरनाइट फंड है, लिक्विड फंड है, अल्ट्रा लिक्विड फंड है, लेकिन जितने भी ऐसे फंड है ना, उनका जो एनुअल रिटर्न है वो लगभग लगभग एफडी के बराबर ही है। तो मेरा जो personal, मैं आप लोग को ओपिनियन दे रहा हूँ कि अगर आपको एक साल दो साल की आपकी जो होराइजन है तो उस होराइजन को आपको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। फिफ्टी परसेंट तो आपको एफडी में डालना होगा पैसे को, जो नॉर्मली इन्फ्लेशन के आसपास ही रहता है, एटलीस्ट पैसा आपको डूबने नहीं देगा। दूसरा, आपको कुछ पार्ट उसका mutualfund में डाल देना होगा। mutualfund इतना भी नहीं डाउन करेगा, अगर करेगा तो थोड़ा सा संभाल लेगा। और अगर आप बहुत अच्छा Investment Strategy अगर सारे उसके फंडामेंटल चेक करके, फंडामेंटल पे रिसर्च करो ना यार, मैंने कई वीडियो बना रखे हैं। आजकल तो इतने ऐसे ऐसे ऐप्स आ गए हैं जो कंपनी को कई कई पैरामीटर पे स्क्रीन करके देंगे, उसका मार्केट कैप कितना, उसके पास कर्जा कितना है, उसका रिटर्न ऑफ Investment कितना है, उसका आर ओ ई कितना है, उसका आर ओ आई कितना है, उसका Alpha क्या है, उसका Beta क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको उस स्क्रीनर से मिल जाएगी, सो दैट आप एक बढ़िया कंपनी चुन पाओ जिसमें आप पैसा डाल पाओ। तो कुछ परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट पैसा आप डायरेक्ट Share मार्केट में भी डाल सकते हो अगर आपका होराइजन एक साल दो साल है तो, क्योंकि जनरली अच्छी कंपनीज एक दो साल में ग्रो करेंगी करेंगी। mutualfund भी अच्छा एक दो साल में ग्रो करेगा ही करेगा। यानी अपने पैसे को पचास परसेंट एफ डी डाला, थर्टी परसेंट आपने डाल लिया mutualfund, ट्वेंटी परसेंट डाल लिया आपने सीधे निफ्टी में, या फिर आप चाहो तो इसको और ब्रेक करो, कुछ पार्ट gold में डाल दो, सात आठ परसेंट, छः परसेंट से आठ परसेंट का रिटर्न मिलेगा। कुछ पार्ट आप इसको पोस्ट ऑफिस में डाल दो, वहाँ पे पोस्ट ऑफिस के कुछ स्कीम होते हैं जो बैंक से थोड़ा ज़्यादा होते हैं, पॉइंट फाइव वन परसेंट ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे डाल के आप इन सारे चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट करके, या कुछ ओवरनाइट फंड होते हैं, ओवरनाइट फंड जनरली एक भी दिन, एक आध कुछ ऐसे फंड हैं जो 99% पिछले दिन से आगे ही बढ़े हैं, लेकिन यार एक दिन का इंटरेस्ट उसमें पॉइंट जीरो टू परसेंट या पॉइंट जीरो टू फाइव परसेंट के आसपास आता है, विच इज़ वेरी लो। तो फिर भी लेकिन वो पीछे नहीं जाते हैं और रिटर्न पॉजिटिव ही देते हैं। तो इन सारे फैक्टर को देखते हुए अगर आप प्लान करते हो अपनी SHORT TERM INVESTMENT STRATEGY को, सो आई होप आपको दिक्कत नहीं आएगी और आपको फ़ायदा ही मिलेगा। So thank you very much, bye bye, take care.